हम्म, हाँ तो बच्चों, AV MOTIVATION पे आप सबका बहुत वार्म welcome, right. अब यहाँ तो फालतू की बात भी होगी और काम की बात भी होगी, क्योंकि टीचिंग से रिलेटेड बात सुन सुन के आप लोग बोर हो गए, राइट। तो यहाँ तो कुछ भी कह सकता है, है ना, आपके पास भी स्कोप है, मेरे पास भी। हाँ, तो ख़ास चीज़ हॉस्पिटल की ट्रेनिंग से, इंटर्नशिप से रिलेटेड ये कंप्लीट वीडियो होगा, ठीक। मैंने टारगेट एम बता दिया, उसी चीज़ के बारे में बात होगी। अब पहली चीज़ बच्चों के सवाल पे आते हैं। बच्चों का क्वेश्चन है कि सर ट्रेनिंग लेटर कब मिलेगा? तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि ट्रेनिंग लेटर एग्ज़ाम के सेम डे, जैसे कल एग्ज़ाम ख़त्म था, मैंने अपने कॉलेज के बच्चों को कल के कल ट्रेनिंग लेटर दे दिया, कल के कल। बहुत सारे बच्चों के कमेंट आए कि मेरे कॉलेज में अभी नहीं दिया जा रहा है। तो ये कॉलेज का अपना इन हाउस मामला है, कायदे से दे देना चाहिए। कुछ कॉलेज तो मैं ऐसे भी जानता हूँ जिन्होंने एक पेपर के पहले ट्रेनिंग लेटर दे दिया, क्योंकि वो आपके राइट हैं, आपका राइट है, आपको ट्रेनिंग करनी ही करनी है, ठीक। तो आप कॉलेज में बात करो, इंसिस्ट करो, प्रेशर बनाओ, वो देंगे। दूसरी बात, ट्रेनिंग कहाँ से करना, हाँ दूसरी बात ये कि वो बच्चे जिनका यूएफएम लग गया है, क्या वो ट्रेनिंग करेंगे? बच्चों ट्रेनिंग सबको कंपलसरी है, ट्रेनिंग सबको, ट्रेनिंग लेटर सबको मिलेगा, रिजल्ट विजल्ट का वेट करने की ज़रूरत नहीं है, राइट। मतलब तरीका बता रहा हूँ, बाकी कॉलेज वाले अपना इन हाउस बना लें, वो उनका अपना मैटर है, वो क्यों नहीं दे रहे हैं वो भी उनका अपना मैटर है, वो गवर्निंग बॉडी है उस कॉलेज की। लेकिन जो तरीका है वो मैं बता रहा हूँ, क्योंकि मैं भी एक बहुत ही रेपुटेड कॉलेज में पढ़ा हूँ, बीबीडी पता होगा, और बहुत ही रेपुटेड कॉलेज में पढ़ा रहा हूँ। उस कॉलेज का नाम सिर्फ इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि इतना क्राउड इकट्ठा हो जाएगा आसपास से कि वो हैंडल कर पाना मेरे बस की बात नहीं है, राइट। लेकिन फिर भी परेशान मत होइए, कुछ समय के बाद हम लोग खुद, जब भी मैं जिस शहर में जाऊंगा मैं अपना टारगेट ज़रूर बता दूंगा, वहाँ के जो भी बच्चे हैं उनसे मैं आके ज़रूर मिलूंगा। और एक समय आएगा कि आप सबसे, क्यों? क्योंकि जिस तरह से अवरेंद्र सिंह क्लासेस को आप लोगों ने बढ़ाया है, AV MOTIVATION को बढ़ाना है। आप लोग फाउंडेशन न्यू हो आप, ठीक, क्योंकि ये शुरुआती दौर है। अब ट्रेनिंग कहाँ करनी है? कोई भी स्टेट गवर्नमेंट का हॉस्पिटल हो या कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट का हॉस्पिटल हो, वहाँ से आपको ट्रेनिंग करनी है। कुछ बच्चे पूछ रहे हैं प्राइवेट हॉस्पिटल से ट्रेनिंग कर सकते हैं क्या? वो ट्रेनिंग मान्य नहीं होगी।
ट्रेनिंग कहाँ से मान्य होगी? या तो किसी भी सरकारी अस्पताल, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट का गवर्निंग हॉस्पिटल हो, क्योंकि देखो हॉस्पिटल फार्मेसी में आप गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट हॉस्पिटल के बारे में पढ़ चुके हो, तो आपको ये बेहतर पता है कि कौन सा गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, कौन सा नॉन गवर्नमेंट हॉस्पिटल है। तो आपको चाहे स्टेट गवर्नमेंट का हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट का हॉस्पिटल हो, वहाँ से आपको ट्रेनिंग करनी है। अब ट्रेनिंग कितने दिन की करनी है बच्चों? 500 घंटे की ट्रेनिंग है, या तो 500 आवर्स या 3 मंथ, 3 महीने या 500 घंटे की ट्रेनिंग होगी। और मन लगा के ट्रेनिंग करना। इस ट्रेनिंग में जितना कुछ आपने पढ़ा है वो सब यूटिलाइज कर लेना, सब एक्सपेरिमेंट कर लेना। और विश्वास मानो मेरी ये बात, ये ट्रेनिंग में जितना कुछ आप सीखोगे ये आपके अपने भविष्य के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा। हमेशा हमेशा आपको काम आता रहेगा। चाहे कोई मेडिकल स्टोर खोलना चाहे, आपको मेडिसिन का नॉलेज होगा, ठीक, चाहे कोई अपना छोटा मोटा डॉक्टर के साथ प्रैक्टिस करना चाहे, कुछ भी कर सकते हो, मार्केटिंग कंपनी खोल सकते हो। और भी स्कोप की बात हम लोग दूसरे वीडियोस में करेंगे कि डी फॉर्म करने के बाद हम क्या-क्या कर सकते हैं, कौन-कौन सी फील्ड हैं। तो हमारे लिए भाई जैसे कुछ बच्चे पूछते क्या करें, तो करियर ओरिएंटेड बात हम इसमें केवल HOSPITALTRAING की बात करेंगे। फिर हमें स्टडी करनी है, हायर स्टडी या कोई जॉब करनी है या मेडिकल स्टोर खोलना है तो कैसे खोलना है और उसको कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है, इन सब के बारे में बात हम सेपरेट वीडियो बना देंगे, उस पर जो है बाकायदे होगी, ताकि जिसकी बात हो वो डिटेल में हो पाए। यहाँ पे HOSPITALTRAING, ठीक, कोशिश करना। कुछ बच्चे बोलते हैं सर मैं लखनऊ से हूँ और यहाँ पे ये हॉस्पिटल है, इस हॉस्पिटल में कह रहे हैं कि सीटें फुल हो गई हैं। तो सीटें फुल हो गई हैं, अगर सेटिंग कर सकते हो इन्फ्लुएंस से या किसी और तरीके से समझ सकते हो आप, कर लो, नहीं है तो एक महीने वेट कर लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक। लेकिन करना आपको सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट से के हॉस्पिटल से ही है, वही मान्य होगा। दूसरा, एक कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि मैं राजस्थान का रहने वाला हूँ, जॉब मैं मुंबई में कर रहा हूँ, या मैं कुछ एक क्वेश्चन था कि मैं यूपी का रहने वाला हूँ, जॉब बिहार में कर रहा हूँ, तो क्या बिहार की ट्रेनिंग अगर मैं बिहार के सरकारी अस्पताल से करूँ वो यूपी में मान्य होगी? बच्चों किसी भी सरकारी अस्पताल में देखो क्या है कि इसमें क्या कहा गया है, हॉस्पिटल स्टेट गवर्नमेंट का हो या सेंट्रल गवर्नमेंट का हो, कहीं ये नहीं स्पेसिफाई किया गया है कि आपका जहाँ पे कॉलेज हो आपका वहाँ का सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट का हॉस्पिटल हो। आप ऑल ओवर इंडिया कहीं के भी सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के हॉस्पिटल से ट्रेनिंग कर सकते हो, बट ट्रेनिंग करने के से पहले, लेटर लेने से पहले आप अपने हॉस्पिटल को, सॉरी अपने कॉलेज को आप इन्फॉर्म कर देना कि मुझे ऐसा करना है, ठीक। तो बाकी उनका इन हाउस मामला है, अगर वो नहीं मानते हैं तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक। बाकी और कहीं कोई समस्या नहीं होगी। तो ये मैंने बताया। दूसरा एक चीज़, एक ऐसा पेपर होगा ठीक, इस तरह का, और तीन सेम टाइप के इस तरह के होंगे, है ना। नहीं दिख रहा होगा तो बता देता हूँ, चार पेज का ट्रेनिंग लेटर होगा। एक पहले पे, पहले पेज पे क्या है कि आपको हॉस्पिटल का नाम लिखना है, जिस हॉस्पिटल में आपको ट्रेनिंग करना है, मीन्स हॉस्पिटल पहुंच के पहले बात कर लेना, उसके बाद ही उसको भरना, उसके बाद आपका नाम रहेगा। बाकी के जो तीन पेज रहेंगे वो एक जैसे रहेंगे, जिसमें आपका नाम, आपका एड्रेस, आपके फादर, आपके फादर का नाम रहेगा, फिर आपका नाम रहेगा और आपका मास्टर जो चीफ फार्मासिस्ट जिसके अंडर में आप ट्रेनिंग कर रहे हो उसका नाम रहेगा। ठीक, लास्ट में क्या होगा कि जो आपका सीएमओ होगा, जो चीफ ऑर्गेनाइजेशन ऑफिसर होगा, वो क्या, उसका जो है स्टैम्प मोहर हो जाएगा। ऐसे तीन शीट रहेंगी, जिसमें से दो शीट एक हॉस्पिटल में सबमिट हो जाएगा और दो शीट लेके आपको अपने कॉलेज जाना है। ठीक, जिसमें से एक सीट आपकी कॉलेज में जमा हो जाएगी, आपके कॉलेज में जमा हो जाएगी। उस वो जमा होने के साथ ही मीन्स वो अप्रूवल लेटर होगा आपका। ठीक वही सीट जो आपको कॉलेज से मिली है वही ले जानी है, वो कॉलेज में जमा होकर आपका डिप्लोमा मिल जाएगा। और एक शीट तीन मिलेगी ना, एक हॉस्पिटल में जमा हो गई, एक आपके कॉलेज में जमा हो गई और एक आपके डिप्लोमा के साथ जाएगी कहाँ पे, पीसीआई के ऑफिस में। रजिस्ट्रेशन के लिए कंपलसरी पार्ट है HOSPITALTRAINING, और HOSPITALTRAINING में वही चाहिए जो आपके कॉलेज ने इशू किया है, मतलब चीफ मेडिकल ऑफिसर के साथ साथ आपका सबसे नीचे दिया होगा एकेडमिक हेड का साइन और मुहर, साइन और मुहर करके आपका कॉलेज देगा आपको, आपको वही लेके जाना है पीसीआई ऑफिस और उसको देख के आपका रजिस्ट्रेशन होगा। रजिस्ट्रेशन होने के बाद 45 दिन के अंदर आपका ग्रीन कार्ड आप तक पहुंच जाएगा, ऐसा क्राइटेरिया है, लेकिन मोस्टली होता नहीं है। तो मैंने बता दिया 45 दिन चाहिए, वहाँ जाके बात कर लेना, कोई तरीका बताते हैं तो वो तरीका अगर आपको सुटेबल लगता है तो वो तरीका अपना लेना, जैसा भी कुल मिला के रहे, मतलब ये पूरी प्रोसेस रहेगी HOSPITALTRAINING। HOSPITALTRAINING में ऐसी जगह आप जो है ट्रेनिंग करना, ये मत सोचना जहाँ काम कम हो, जहाँ काम ज़्यादा हो, जहाँ पेशेंट ज़्यादा हो, ऐसी जगह, क्योंकि या ऐसी जगहों पे सीखने को बहुत ज़्यादा मिलेगा। और मैंने बताया ना, जितना ज़्यादा सीख लोगे पूरे लाइफ टाइम ये ट्रेनिंग काम आएगी। जैसे कॉलेज का टाइम कभी नहीं भूला जा सकता, वैसे आपकी इस ट्रेनिंग का टाइम कभी नहीं भूला जा सकता। ठीक, तो ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश करना। 500 घंटे या 3 महीने का टाइम रहता है। ठीक, तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी अगर कोई कन्फ्यूज़न है, बाकी कोई कन्फ्यूज़न है तो आप जो है मुझसे पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। यूएफएम वालों का क्या होगा, पेपर जिसका एक्सपायर दिखा रहा है उसका क्या होगा, पेपर होगा नहीं होगा, कब होगा, इसके लिए नेक्स्ट वीडियो में शायद शाम तक या कल सुबह तक अपलोड कर दूंगा। Okay, bye.